आनंद गिरी के पैत्रिक गाउं ब्रामनों की सरेरी में है और ये उनका पैत्रिक गर है कई सारे सवाल खड़े हुए जब उनको अखाडे से जिस वक्त निस्कासित किया गया था तब पंच परमेश्वर के सामने जो दलिल दी गई थी नरेंदर गिरी की ओर से उसमें कहा गया कि वो सांसारिक हो चुके हैं उनका अपने परिवार से लगाव हो चुका है इसलिए वो अब सादू नहीं रह सकते हैं एक तस्वीर ये गर की है ये देखिए कि आप ये अभी भी तस्वीर लगी विए आनंदगीरी की यहां पर गर पर लेकिन सन्यासी के रूप में तस्वीर लगी विए और ये जो परिवार के अंदर छोटा सा आप देख सकतें कि टोटल चार कमरे हैं जिसके अंदर ये ये पहले यह नहीं का कमरा बताते हैं, यह रूम रिजर्व किया गया, गर के लोग इसको पूजा रूम के रूप में प्योग करते हैं, लेकिन यह उनीक के नाम पर है, आनंदगिरी के नाम पर परिवार के अंदर, एक तरह से परिवार में उनका हिस्सा मान सकते हैं, कि यहां पर यहां पर यह एक देखिए कि परिवार के लोग यहां से इसी टीवी के जरीए आनंदगिरी को देखते हैं, उनके दर्सन करते हैं तो यह जो जुड़ाव है वो इसी की टीवी के माध्यम से यहां पर जुड़ाव है महंत नरेंद्रिगीरी की खुदकुशी के लिए उकसाने का आरोप उनीके सिष्य आनंदगिरी पे लगा इस वक्त हम आनंदगिरी के पैत्रक गाउं भीलवाडा के ब्रामनों की सरेरी के अंदर हैं जहां पर आनंदगिरी का जन्म हुआ वैसे उनका जो नाम है यहां के एसाब से वो अशोक चोटिया उनके पिता है रामेश्वर चोटिया उनके घर के बाहरी बैठें इस वक्त रामेश्वर जी आप आनंदगिरी जी के पिता है और अभी जो हुआ वो आपकी सब जानकारी में है नए उन पर आरोप ये लगा है कि जो उनके गुरू थे, नरेंदर गिरी, उनको खुदकुशी के लिए उकसाया और उन्हों नरेंदर गुरी ने अपने जो सुषाइड नोट है, उसके अंदर भी उनका नाम लिखा था कि उनकी वज़े से वो खुदकुशी कर रहे हैं. नरेंदर गिरी को मारने के विषए में जो लोग कह रहे हैं, बट श्रल स्वाबा वगा है, और अच्छा है लड़का है, और कभी ने इसी बात नहीं की थी लेकिन अभी इसरी की मुर्जी है, जो खुदकान की जिना मरियां से और मैं क्या क्या सकोंगी, बच्छा बहुत स्व और महंद के सुसाइड मिस्ट्री के बारे में आगे बताने से पहले ये बताते हैं कि अब तक इस मामले में क्या कुछ हुआ है, अब तक तीन लोग गिरफतार किये गए हैं, नरेंदर गिरी के शिशे, आनंद गिरी, अध्या तिवारी, उनके बेटे संदीब तिवारी गि और इसके लावा छे लोगों को हिरासत में भी लिया गया है, जिन से पूछताच जारी है, पूछताच की भी गई है, एसाइटी की टीम ने प्राग राच के बागंभरी मट्स में जाकर लोगों से यहां पूछताच की, जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, कई चौकाने वाल सामने बैठा कर दो बार पूछताच यहां पर की गई है, महराजी क्या कहेंगे, देखे ऐसा है कि CBI जांच होगी, तभी इसकी असलियत की जानकारी हो पाएगी, हमें चाहते हैं कि इसकी CBI जांच हो जाए, तभी दूद का दूद, पानी का पानी होगा, तीन लोग की रप की जांच के लिए जांच होना चाहिए, जांच होना समाधी उनको यहीं देजाएगी, नया खाड़ा परशत का अध्यज भी चुना जाएगा तुछ ने जा रही है, तो समाधी उनको आज यहीं पर दीजाएगी, आगे क्या करेंगे संद महात्मा, बैठा करके निर्डें लेंगे क्या किया जा क्या न किया जाए